Hello Friends, Friday night Smackdown खत्म हो चुका है और Friday night Smackdown में हमने देखा कि कैसे रोमें रिंग्स ने finally out कर दिया है The Usos Brothers को आज हम बात करेंगे कि क्या रोमें रिंग्स माफ कर देंगे The Usos Brothers को और Knight of Champion में कौन होने वाला है विनर तो चलिए जानते हैं तो मैं हूँ आपकी दोस और आप देख रहे हैं WWE with Istria Knight of Champion में Roman Rings, Solo Sikua and Cable Orleans and Semizen का मैच होने वाला है और ये मैच काफी जादे इंटरस्टिंग होगा और इस मैच में The Usos Brothers आकर इंटरफेक कर सकते हैं इंटरफेक किसले करेंगे Roman Rings को जिटाने के लिए कर सकते हैं और अगर The Usos Brothers आकर अटेक कर देंगे Cable Orleans and Semizen को तो Roman Rings का दिल कहीं ना कहीं जीच सकते हैं The Usos Brothers और अगर देखा जाए तो इस मैच में The Usos Brothers अगर आकर नहीं भी अटेक करते तो Roman Rings and Solo Sikua ही वीनर होंगे लेकिन Roman Rings को इंप्रेस करना है The Usos Brothers को इसलिए The Usos Brothers आकर अटेक कर सकते हैं Cable Orleans and Semizen के उपर जिसके बज़े से Roman Rings और जादा इंप्रेस हो जाएंगे The Usos Brothers से और माफ करके Roman Rings जॉइन कर लेंगे The Usos Brothers को अपने Bloodline की ग्रूप में और Friday night इस मैकडॉन में हमने देखा था कि कैसे बिना परमीशन के The Usos Brothers के बिल ओलेंस and Semizen के उपर अटेक कर देते हैं और ये देखे Roman Rings काफी जादा नाराज होते हैं काफी जादा गुस्सा में आ जाते हैं और उसी टाइम ही The Usos Brothers को आउट कर देते हैं अपने Bloodline की ग्रूप से और उसके बाद Roman Rings ने Last Chance भी दिया था The Usos Brothers को लेकिन Last Chance भी गवा चुके हैं The Usos Brothers और ये काफी जादा Sad News है फैंस के लिए जो Bloodline के फैंस है लेकिन इस मैच में क्या होता है केबिल ओलेंस एन सेमीजन आकर इंटरफे करते हैं डिस्ट्रैक करते हैं The Usos Brothers को इसलिए The Usos Brothers हार जाते हैं इस मैच में ये चीज़ रोमेन रिंग्स को कहीं न कहीं समझना चाहिए और मुझे ऐसा लगता है कि रोमेन रिंग्स कहीं न कहीं ये चीज़ समझ चुके हैं और आगे चलके रोमेन रिंग्स माफ कर ही देंगे The Usos Brothers को लेकिन नाइट ओफ चैंपियन में जादा चांसे है रोमेन रिंग्स को आकर इंप्रेस करने का और ये मौका सायद The Usos Brothers नहीं छोड़ने वाले हैं जब मैच होगा नाइट ओफ चैंपियन में रोमेन रिंग्स, सोली, स्विकव, बसिस, केबिल, ओलिंस, एन, सेमिजन का ये मौका The Usos Brothers नहीं छोड़ने के इंटरफेर करने का और ये देखना काफी ज़ादे इंटरेस्टिंग होगा कि क्या रोमेन रिंग्स माफ कर देंगे The Usos Brothers को अंचॉइन कर लेंगे अपने Bloodland की ग्रूप में या नहीं ये देखना काफी ज़ादे इंटरेस्टिंग होगा तो इस बारे में आपको क्या है कहना आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए और ऐसे ही बने रही हमारे चाइले में